Jyotish Ratan Kendra channel पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज की जो चर्चा है ये भी आपके अपने दैनिक राशिफल को ही लेकर के है जो हम आपके साथ करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले जैसे कि हमेशा हम आपको पंचांग के विषय में जानकारी दिया करते हैं, तो आज भी पहले पंचांग की ही जानकारी देंगे और ये भी बताएंगे कि ये पंचांग और आपका दैनिक राशिफल दोनों दिनांक 22 अप्रैल सन 2024 दिन शुक्रवार विक्रम संवत 2080 के हैं। हिंदी का महीना चल रहा है फाल्गुन मास, पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष और तिथि होगी आज त्रयोदशी। नक्षत्र रहेगा मघा, योग होगा धृति और करण होगा कौलव। राशि रहेगी सिंह और चंद्रमा पूरे दिन सिंह राशि में करेंगे संचार। राहु काल की जो समय अवधि है वह प्रातः दस बजकर छप्पन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट तक रहेगी और अभिजीत मुहूर्त का जो शुभ समय अवधि है वह दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। इसके अतिरिक्त आज प्रदोष व्रत भी है साथियों। तो ये थी जानकारी पंचांग के विषय में। अब करेंगे चर्चा आपके साथ आपके अपने मनपसंद कार्यक्रम जिसका नाम है दैनिक राशिफल, उसके विषय में, और जानेंगे कि आप मेष राशि से लेकर के और मीन राशि तक जो भी हमारे सब जातक हैं बारह राशियों के, उनका आज 22 अप्रैल का दिन कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले चर्चा करेंगे ग्रह गोचर की स्थिति के आधार पर मेष राशि की जो है उनके जात उन जातकों के विषय में जिनका एरीज साइन बनता है कि आपका आज का दिन कैसा निकलने वाला है। तो साथियों, बताना चाहेंगे कि आज आप जो मेष राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके लिए कुछ क्षेत्रों में अच्छे परिणामों की प्राप्ति भी आपको होगी और कुछ क्षेत्रों में अपने अनुकूल परिणामों को प्राप्त करने के लिए आपको संघर्ष भी करना पड़ सकता है, मेहनत और परिश्रम भी करना पड़ सकता है। कहाँ कहाँ परिश्रम करने की आवश्यकता रहेगी? एक तो आपको अपने कार्य क्षेत्र से संबंधित, लेकिन इतनी भी बात है कि अगर मैंने जैसा कहा कि कार्य क्षेत्र से संबंधित भी आपको संघर्षपूर्ण स्थिति का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ये ऐसी संघर्षपूर्ण स्थिति रहेगी प्रिय साथियों आज के दिन कि अगर आपने मेहनत किया और संघर्ष किया तो आपको इतने अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो जाएगी शायद जितना आप सोच भी नहीं पाएंगे। और बेशक चाहे आपको शुरुआत में ऐसा महसूस होगा कि भाई पता नहीं मैं कहाँ फंस गया या मुझे कितनी बड़ी परेशानी मेरे सामने आ गई, लेकिन आप बिल्कुल भी उन सारी चीज़ों को देख करके परेशान ना हो, घबराएं ना, क्योंकि ग्रहों की स्थिति इसी प्रकार से है कि एक तरफ जहां आपको कुछ ऐसा लगेगा कि पता नहीं कितनी बड़ी समस्या है या कितना बड़ा कार्य है या कितना दुविधापूर्ण कार्य है, ये चीज़ें जो हैं जब आप उसको करना आरंभ कर देंगे तब आपको ऐसा लगेगा कि ये तो कुछ है ही नहीं, ये तो मैं बहुत आसानी से कर सकता था।
मैं बिना वजह ही परेशान हो रहा था। और फिर उसके जो परिणाम आपको मिलेंगे, उन परिणामों से आपकी जो खुशी होगी वो बहुत अति, मतलब आपको बहुत ज़्यादा प्रसन्न करेगी, बहुत ज़्यादा अंदर से आप खुश होंगे और बहुत संतुष्टि मिलेगी आपको, आंतरिक तौर पे इंटरनली सेटिस्फेक्शन आपको मिलेगा। और इसी प्रकार धन की भी अगर बात करें तो देखिए, धन का मैं अगर आपसे कहूं तो धन के मामले में थोड़ी बहुत रुकावट तो लगती है कि धन का जो आगमन है, जो आपकी इनकम है, उसमें थोड़ी बहुत एक तरीके से मैं अगर ये कहूं कि रुकावट है, लेकिन ये रुकावट भी जो है ना, कोई इतनी बड़ी रुकावट नहीं है कि या कोई इतनी बड़ी बाधा नहीं होगी। धन का आगमन हो जाएगा, थोड़ा सा देर सवेर। उपाय आप क्या करें प्रिय साथियों, आपके लिए उपाय बताना चाहेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपके कार्य और भी समय से पहले और बहुत अच्छे ढंग से पूरे हों, तो आपको करना है अपना जो घर है, घर का जो मेन डोर है, सदर दरवाजा जिसको बोलते हैं, उसके बाहर शाम के समय देसी घी के दो दीपक अवश्य जला दीजिए आज के दिन। यही आपके लिए उपाय है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपकी जितनी भी परेशानियां हैं वो दूर होंगी और आपके कार्य सारे पूरे होंगे। आगे बात करते हैं वृषभ राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके विषय में। साथियों, बताना चाहेंगे कि अगर आपका भी वृषभ राशि है तो ये आपके लिए है, टॉरस साइन जिनका बनता है। साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि देखिए, यहाँ पर भी सीधी सीधी कुछ इसी प्रकार की हालात बन रहे हैं वृषभ राशि के जो जातक हैं उनके केस में भी। लेकिन यहाँ पर कार्य क्षेत्र में जो समस्याएं हैं, समस्याएं जैसा होता है, छोटी मोटी समस्याएं भी होती हैं, कभी बड़ी समस्याएं भी बन जाया करती हैं। लेकिन यहाँ मैं आपको आज एक बात जरूर कहूँगा कि आज के दिन आप, चाहे वो आपका जूनियर है, चाहे वो आपका कलीग है, या फिर वो आपके बॉस हैं या आपके सीनियर हैं, किसी के भी साथ आप किसी भी तरीके के आर्गूमेंट में ना पड़ें, किसी के साथ वाद विवाद में ना पड़ें। अपने आप को अगर ऐसी कहीं कोई ऐसी स्थिति पैदा होती भी है तो उससे अपने आप को पूरी तरीके से दूर रखिएगा, क्योंकि अगर आप इस वाद विवाद में पड़ गए बाई मिस्टेक, बाई मिस्टेक, तो ये फिर आपके लिए थोड़ा सरदर्द और ज़्यादा बन जाएगा, आपके लिए परेशानी का ये कारण भी बन जाएगा। और अगर आप थोड़ा इससे बच कर के रहे तो मैं ये ही कहूँगा कि परेशानी आ रही थी लेकिन वो परेशानी टल गई। अब वो परेशानी जो टल गई तो अब वो आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी में भी कन्वर्ट होने के पूरे अच्छे बड़े योग बने हुए हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि खाली आपने परेशानी को ही एक तरीके से ऐसा करके बचाव कर लिया अपना, कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटीज भी साथ की साथ आपको प्राप्त होने की पूरी पूरी संभावना है, उसके योग भी बन रहे हैं। हाँ, इनकम की जहाँ तक बात है तो इनकम को लेकर के थोड़ा इनकम में कुछ कमी रहने के संकेत हैं। और मैं यहाँ से आपको इतना भी कहूँगा कि इनकम के साथ साथ आप अपने धन का बिना वजह खर्च ना करें, क्योंकि अभी जो धन आ रहा है, मैं ये नहीं कहता कि वो धन आएगा नहीं, हो सकता है आपने किसी को धन दिया हुआ है, अगर आप उसकी भी डिमांड कर रहे हैं तो वो भी अभी मिलने में आपको थोड़ा दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। हालांकि वो कुछ समय के बाद वो धन आपको मिलने की पूरी पूरी संभावना तो है, लेकिन आज के दिन अभी ये समस्या बनी रहेगी। उपाय आप क्या करें, अगर आप चाहते हैं कि आपकी धन की समस्या दूर हो और जो आपने अपना पैसा भी सेव किया हुआ है वो भी सुरक्षित रहे, तो आपको बहुत ही एक आसान और सुलभ बता रहे हैं तरीका उपाय का। उपाय ये है कि आज के दिन आप भगवान विष्णु जी की पूजा जरूर करें। और विष्णु जी की पूजा कैसे करें? विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करके, सुबह का स्नान आदि से निवृत्त होकर के, आप फ्री होकर के आप ये पाठ जरूर करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके जितने भी धन से संबंधित रुकावटें हैं, परेशानियां हैं, वो दूर होंगी, जल्दी ही दूर होंगी। आगे बात करते हैं जो हमारे मिथुन राशि के मित्र हैं, जिनका जेमिनी साइन बनता है। तो जो हमारे जेमिनी साइन के जो जातक हैं, मिथुन राशि के जो हमारे मित्र हैं, उनके लिए बताना चाहेंगे कि साथियों देखिए, भाग्य का जो साथ है, मैं ये तो नहीं कह रहा कि पूरी तरीके से आपको नहीं मिलेगा, मिलेगा तो सही, लेकिन एक चीज़ होती है ना कि कोई भी कार्य अगर आप उसमें थोड़ी सी कोशिश करते हैं तो वो जल्दी ही उसमें सफलता प्राप्त हो जाती है। एक कार्य थोड़ा ऐसा होता है कि कार्य तो होता है लेकिन थोड़ा सा उसमें परेशानी भी ज़्यादा होती है या रुकावटें ज़्यादा आ जाती हैं, बाधाएं ज़्यादा आ जाती हैं, और फाइनली वो कार्य तो आपका पूरा होता है, लेकिन जितना समय पहले वो हो जाना चाहिए था, जितने आराम से हो जाना चाहिए था, छोटे से छोटे कार्य को भी होने में समय लग जाता है कई बार। तो यहाँ आज भी ऐसी ही स्थिति आपके केस में है, लेकिन ऐसी चीज़ों से आपको परेशान नहीं होना है और ये मान के चलना है कि हाँ भाई थोड़ा सा डिले तो हो सकता है, तो आप भी अपने ऐसा एज्यूम करके चलें। तो अगर आप ऐसा करके चलेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा परेशानी दिमागी तौर पे नहीं होगी। मैंने ये नहीं कहा कि मैं दोबारा ये बात कह रहा हूँ कि भाग्य आपका साथ नहीं देगा, देगा, लेकिन थोड़ा सा उसकी जो स्पीड है, गति है, वो कम रहेगी और इंटेंसिटी उसकी कम रहेगी, भाग्य का जो आपको सपोर्ट मिलना चाहिए। और दूसरी चीज़ ये है साथियों कि देखिए, यही चीज़ आपके कार्य क्षेत्र पर भी लागू हो रही है, यानी कि अगर आप रोजगार से जुड़े हुए हैं या कोई व्यापार आदि कर रहे हैं तो वहां पर भी कुछ थोड़ी समस्याएं तो बनी हुई हैं और ये समस्याएं दूर तो होंगी लेकिन थोड़ा अभी समय लगेगा। तो अगर आप हमारे बताए हुए उपाय भी साथ-साथ करते रहते हैं तो फिर आपकी जो समस्याएं हैं वो भी शीघ्र ही दूर होंगी। तो प्रिय साथियों, आपको क्या करना है, आपको आज करना है कि अपनी बहन या बुआ या मौसी, उनको कोई आप गिफ्ट दे दीजिए और मुंह मीठा करा करके दीजिए। और अगर वो आपकी रिश्ते में बड़ी हैं, बुआ हैं या बड़ी बहन है, तो उनके पाँव भी अवश्य छुएं। ये काम आप जरूर करें। अगर आपने इतना काम किया तो निश्चित रूप से आपके कार्य जो नहीं बन पा रहे हैं या जिनको करने में आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं या परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, वो या आपके रोजगार से जुड़ी हुई जो समस्याएं हैं वो सारी चीज़ें दूर होंगी। आगे बात करेंगे कर्क राशि के जो हमारे मित्र हैं जिनका कैंसर साइन बनता है। आपके केस में प्रिय साथियों बताना चाहेंगे कि <clears throat> आपके लिए अभी जो समस्या है वो थोड़ा सा भाग्य में अवरोध पैदा हो रहा है और ये भाग्य में जो अवरोध है इसके लिए आपको मैं कुछ उपाय भी बताऊंगा। और जो हमारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो हायर स्टडीज़ में हैं उनके लिए भी समस्याएं हैं अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करने में या उससे रिलेटेड अच्छे रिजल्ट्स प्राप्त करने में ये थोड़ी दिक्कतें आएंगी, इसकी संभावना ज़्यादा है, अधिक है। हालांकि दूसरे और जो क्षेत्र हैं वहाँ से तो संबंधित आपको फिर भी थोड़ा सा एक तरीके से राहत मिलेगी, जैसे कि आपका वैवाहिक सुख है, वैवाहिक सुख तो मिलेंगे आपको, लेकिन थोड़ा सा लाइफ पार्टनर को लेकर के हम बोल ही रहे हैं, थोड़ा ध्यान रखिएगा, उस उनकी सेहत का ध्यान रखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि सभी क्षेत्रों में आपको कुछ अच्छे परिणामों की प्राप्ति हो तो भगवान शंकर जी की पूजा करें और माँ भगवती जी का भी आशीर्वाद आप अवश्य लें, दुर्गा माता की भी पूजा जरूर करें शंकर भगवान जी के साथ साथ। ये दो आप पूजा के तौर पर उपाय जरूर करें, इससे आपके कार्य बनेंगे। सिंह राशि जिनका लियो साइन है, प्रिय साथियों मैं बताना चाहूँगा कि देखिए जो थोड़ा बहुत आपके वैवाहिक जीवन में थोड़ी तकलीफें या कुछ कहा जाए कि परेशानियां जो चल रही हैं उनमें तो निश्चित रूप से आपको कुछ आज राहत मिलेगी। आपको ऐसा महसूस होगा कि हाँ भाई अब मेरा कुछ थोड़ा सा वैवाहिक सुख दिख रहे हैं, कुछ ना कुछ आपको शांति और राहत और सुकून जरूर मिलेगा अपने वैवाहिक संबंधों के सिलसिले में। अब आपको बताना चाहते हैं प्रिय साथियों कि देखिए मैं ये तो नहीं कह रहा कि भाई सारी तकलीफें आपकी दूर हो जाएंगी, लेकिन हाँ मैंने ये कहा कि उन तकलीफ़ों के रहते हुए भी कुछ ना कुछ सुकून और शांति आपको अपने वैवाहिक जीवन में मिलेगी ज़रूर। आगे बात करते हैं कि भाई धन की स्थिति कैसी रहेगी। प्रिय साथियों बताना चाहेंगे धन की स्थिति अच्छी रहेगी यूं तो, लेकिन थोड़ा सा अपने घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं उनके क्रोध का सामना आपको करना पड़ सकता है। लेकिन यहाँ पर हम आपको यही कहना चाहेंगे कि देखिए अगर आप चाहते हैं कि सारी चीज़ें ठीक चलें, सब चीज़ें ट्रैक पर हों, आपके अनुकूल हों, तो अपने घर के बुजुर्गों का सम्मान जरूर कीजिए। अपने पिता का सम्मान करें, पिता के सुबह उठते ही पांव छुएं, उनका आशीर्वाद लें। और इसी के साथ साथ आप बाजरा पक्षियों को खिलाएं। दो उपाय छोटे-छोटे आपके लिए बनते हैं। आगे बात करते हैं कन्या राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका विर्गो साइन बनता है। प्रिय साथियों, आपके लिए कहना चाहेंगे कि देखिए, आपकी जो स्थिति है वो थोड़ा सा इस प्रकार की है कि यहाँ पर स्वास्थ्य तो आपका थोड़ा ठीक रहने वाला है, स्वास्थ्य की तो ज़्यादा कोई इतनी समस्या नहीं रहेगी, लेकिन हाँ इतना ज़रूर है कि आपके जो विरोधी हैं, कन्या राशि के जो हमारे मित्र हैं, उनके जो विरोधी हैं, उनके कारण आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, वो आपको परेशान कर सकते हैं। तो आपको वो परेशान ना कर पाएँ, उसके लिए हम आपको बताएंगे उपाय कुछ। अगर आप वो उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपको उसका लाभ भी मिलेगा। साथ ही अगर आपका कोई कर्ज से मामला जुड़ा हुआ है, कोई कर्ज आप चुकाना चाहते हैं या कोई कर्ज लेना चाहते हैं, तो अभी उसमें भी समस्याएं बनेंगी। अब ये सब चीज़ें ना हो, इनसे आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ राहत मिले, सुकून मिले, तो आपको उसके लिए क्या करना होगा। प्रिय साथियों, मैं आपको बता दूं कि गणेश स्तोत्र का पाठ करना आपके लिए सर्वोत्तम उपाय है। गणेश स्तोत्र का पाठ कीजिए और अंत में गणेश जी की आरती करके मोदक का आप तो प्रसाद चढ़ाएं या मोतीचूर के लड्डू का प्रसाद चढ़ा करके और सभी मैं उसको बड़ों में छोटों में उस प्रसाद को वितरित कर दें, डिस्ट्रीब्यूशन कर दें, उसका डिसबर्समेंट कर दें। आगे बात करते हैं तुला राशि के जो हमारे मित्र हैं, उनके विषय में मैं बताना चाहता हूं कि देखिए, अभी जो हमारे तुला राशि के जो स्टूडेंट्स हैं, तो उनको, जैसा कि मैंने आगे भी बताया है, आज भी ये बात कह रहा हूं कि जो परेशानियां आपके लिए बनी हुई हैं, अपनी पढ़ाई से संबंधित जो समस्याओं का सामना आपको करना पड़ रहा है, या जिस प्रकार के रिजल्ट्स आप चाह रहे हैं उस प्रकार के रिजल्ट्स आपके अनुसार नहीं आ पा रहे हैं, तो आज का जो दिन है उसमें जरूर थोड़ी बहुत सफलता के भी यहाँ पर चांसेस बन रहे हैं, योग बन रहे हैं कि थोड़ा उन परेशानियों में कमी भी आएगी और कुछ आप अपनी पढ़ाई और अपनी एजुकेशन के सिलसिले में कुछ बेहतरी से अपना कर पाएंगे परफॉर्म और कुछ अच्छे परिणाम भी प्राप्त हो पाएंगे। हालांकि जितने भी वो अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे उनको लेकर के आप पूर्ण रूप से संतुष्ट नहीं होंगे, लेकिन मैंने कहा कि अभी तक जो बिल्कुल ही परेशानी आ रही थी उसमें एक ये आपको सुकून देने का काम तो जरूर करेगा। तो ये एक रिजल्ट्स आपके लिए अच्छे रहेंगे। और जहाँ तक संतान का प्रश्न है तो संतान को लेकर के भी बता दें कि देखिए, आप चाहे किसी भी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, आपको परिश्रम करने से पीछे नहीं हटना है। आप ये ना देखें कि मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, इतनी परिश्रम कर रहा हूँ, उसका परिणाम फिर भी मुझे उसके अनुसार नहीं मिल पा रहा। देखिए, ये ग्रहों की स्थिति है। अभी जैसी ग्रहों की स्थिति है उसके हिसाब से ही आपको परिणाम मिल रहे हैं। आगे जैसे ही ग्रहों में स्थिति में चेंज आएगा तो परिणाम भी बदलेंगे, रिजल्ट्स भी चेंज होंगे। तो इसके लिए आप ज़्यादा परेशान ना हो, बस आप अपने फोकस करें अपने परिश्रम पर। और ये भी मैं आपसे यहाँ पर बताना चाहूँगा कि आप ऐसा नहीं है कि परिश्रम कर नहीं पाएंगे, परिश्रम करने के लिए भी आपका एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहेगा। तो ऐसा नहीं है कि आप मेहनत कर, करेंगे तो थकान होगी या आपका शरीर जो है वो शिथिल होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपके लिए एनर्जी लेवल भी पूरा रहेगा मेंटेन। ग्रहों के आधार पर ग्रह आपको पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, तो इसलिए आपको परिश्रम के बल पर ही आगे बढ़ने का विचार बनाना चाहिए। उपाय आप क्या करें कि ताकि आपके लिए रिजल्ट्स प्राप्त करना और अधिक आसान हो जाए। तो साथियों, मैं आपसे बताना चाहूँगा कि केले के वृक्ष की पूजा करना, केले के वृक्ष की पूजा करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। या केले के वृक्ष की जो जड़ होती है उस जड़ को आप पीले कपड़े में बांध करके अपने बाजू में भी बांध सकते हैं। ये भी आपके लिए उपाय बनता है। प्रिय साथियों, अब बात करेंगे वृश्चिक राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका स्कॉर्पियो साइन है। तो मेरे प्रिय साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, अगर आज के दिन आप अपनी माता का सम्मान करेंगे तो निश्चित रूप से आपको उनका आशीर्वाद प्राप्त होगा और यही आपके लिए आज का उपाय भी है वृश्चिक राशि के जो जातक हैं। अब आपको बता देते हैं कि दिन आपका कैसा रहेगा, कैसा किस प्रकार से व्यतीत होगा। साथियों, मैं बताना चाहूँगा कि देखिए, अगर आप अभी कोई प्रॉपर्टी से संबंधित लेन देन करना चाहते हैं तो उसमें झगड़े झंझट तो थोड़े ज़्यादा रहेंगे कुछ, या फिर आपको कुछ ज़्यादा भागदौड़ करनी पड़ सकती है या थोड़ी परेशानियां भी उठानी पड़ सकती हैं। लेकिन आज का दिन ऐसा है कि अगर आपको उसके लिए कुछ भागदौड़ करनी पड़ती भी है तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आज के दिन थोड़ी परेशानी, थोड़ी भागदौड़ करने के उपरांत आपका कार्य अच्छा बनेगा, उससे आपको लाभ भी मिलेगा प्रॉपर्टी से रिलेटेड। और दूसरी बात वो ये, थोड़ा सुखों में तो कमी के संकेत जरूर है ग्रहों की ओर से, क्योंकि जितना सुख आपको मिलना चाहिए उसमें अवश्य ही कमी के संकेत हैं आज के दिन। और प्रिय साथियों, इसके अलावा जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स को हम बताना चाहेंगे कि देखिए, अवरोध आपकी एजुकेशन को लेकर के बने हुए हैं, बाधाएं हैं, परेशानियां भी हैं, लेकिन इनसे आपको निकलने के लिए एक तो मैंने कहा, पहले ही बता दिया था कि माता का सम्मान और माता की सेवा करने से आपको बहुत अच्छा, और स्टूडेंट्स अगर और बेहतरी चाहते हैं अपने लिए, कुछ अच्छे परिणामों की प्राप्ति चाहते हैं, चाहते हैं कि हमारी एजुकेशन कंटिन्यू रहे और अच्छे ढंग से चल पाए आगे, तो आपको क्या करना है, माँ सरस्वती जी की पूजा करनी है। और माँ सरस्वती जी की पूजा के साथ साथ प्रातःकाल स्नान आदि से निवृत्त होकर के सूर्यदेव को जल दे करके और फिर आपने विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना है, चाहे दस ही मिनट के लिए, और भगवान विष्णु जी की आरती से उस पूजा को संपन्न कीजिएगा। तो साथियों, ये था आप वृश्चिक राशियों के जातकों के लिए उपाय के साथ। अब आगे बात करते हैं धनु राशि के जो हमारे मित्र हैं, जिनका सेजिटेरियस साइन बनता है। साथियों, आपसे बताना चाहते हैं कि देखिए, जैसा कि हमने आपसे कहा भी है कि थोड़ा सा वैवाहिक सुखों में यहाँ पर कमी दिखती है। वैवाहिक सुखों का कमी का कारण एक ये भी है कि थोड़ा सा ग्रहों की स्थिति आपके फेवर में नहीं है और ये लंबी समस्या नहीं चलने वाली, थोड़े समय के बाद ये चीज़ें ठीक होंगी और कुछ दिनों में ही ये ठीक होंगी, कुछ दिनों के अंदर अंदर, ज़्यादा लंबी बात नहीं है, बस मैक्सिमम इस महीने तक, इस महीने के अंत में जाकर के आपके वैवाहिक सुखों में वृद्धि भी होगी और आप वैवाहिक सुख भी ले पाएंगे, उसका आनंद। लेकिन अभी जो समस्या बनी हुई है उसके लिए फिर हम आपको बताना चाहेंगे। हालांकि आप अपने कार्य क्षेत्र से जो भी चीज़ें हैं जुड़ी हुई आपके, चाहे आप व्यापारी हैं या फिर आप कहीं जॉब आदि करते हैं, तो वहाँ से आपको कुल मिलाकर के बेहतर रिजल्ट्स भी आपको मिलने वाले हैं और अच्छे समाचार की प्राप्ति भी आपको होती रहेगी, जिससे आपका मन खुश रहेगा। बस थोड़ा सा अपना मैरिड लाइफ को लेकर के थोड़ी दिमागी तौर पे समस्याएं जरूर चलेंगी, लेकिन और इससे अधिक कोई ऐसी समस्या नहीं है जीवन में। और विशेष रूप से कार्य क्षेत्र को लेकर के तो सब कुछ बहुत ठीक रहने वाला है और आपका जो पराक्रम है वो भी बहुत अच्छा रहेगा। आप मेहनत के दम पर आगे बढ़ना पसंद करेंगे और आगे बढ़ेंगे भी। अब आपको बताना चाहेंगे कि और अधिक बेहतर रिजल्ट्स अगर आप चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए। देखिए, किसी भी ब्राह्मण को, कोई मंदिर के पुजारी हैं, कोई मंदिर में हैं कोई, उनको जाकर के आप दूध दही, क्षमा करें, दूध, चावल, शक्कर, ये आप उनको, और सफ़ेद मिठाई, ये जाकर के आप उनको दान कर सकते हैं, दे सकते हैं और कुछ दक्षिणा दे सकते हैं। ऐसा करने पर आपके जो रुके हुए कार्य हैं वो तो पूरे होंगे ही, साथ ही आपका एक तरीके से जो वैवाहिक जीवन में समस्याएं हैं वो भी दूर होंगी साथियों। और छोटा सा एक उपाय आपको और बता रहे हैं, वो भी आप कर लीजिएगा कि आप किसी भी गरीब व्यक्ति को हरी मूंग की दाल और दे दीजिएगा।
अगर आप इसको अभी डेली बेसिस पे भी कर सकते हैं, थोड़ी थोड़ी हरी मूंग की दाल उपाय के तौर पे, हम चाहें आपको बताएं ना बताएं, आज बता रहे हैं कि अगले कुछ दिनों तक या इस महीने के अंत तक आप हरी मूंग की दाल का भी दान अगर करते रहेंगे तो आपके जो वैवाहिक संबंध हैं वो बेहतर होंगे। आगे बात करेंगे जो मकर राशि के हमारे मित्र हैं जिनका कैप्रिकॉर्न साइन बनता है। प्रिय साथियों, आपके लिए बताना चाहेंगे कि देखिए, आपके चार्ट में जो हम देख पा रहे हैं ग्रहों की स्थिति को, उसके आधार पर हम आपको बता पा रहे हैं कि थोड़ा सा एक तो आपको अपने लाइफ पार्टनर की हेल्थ का ध्यान रखना है, उनको हेल्थ के कुछ इश्यूज बन सकते हैं, तो इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। लेकिन दूसरी ओर, दूसरी ओर क्या, दूसरी ओर ये कि भाई आपको अपने परिवार की ओर से भी कुछ ऐसी चीज़ों के लिए आपको एक तरीके से कहा जा सकता है, पूछा जा सकता है, जैसे कि कोई घर का व्यापार है, बिजनेस है और वो करना चाहते हैं, आपके साथ आपको जोड़ करके अपने साथ मिला करके करना चाहते हैं, तो कुछ इस प्रकार का भी है कि परिवार से आपको किसी प्रकार की अच्छी सपोर्ट मिल जाए और परिवार की सपोर्ट, या फिर ऐसा ना हो, मान लीजिए आप सोचें कि भाई कहा था हमें तो ऐसा नहीं है, तो परिवार की ओर से आपको कुछ मिल भी सकता है, पेरेंटल प्रॉपर्टी जिसको हम कहते हैं, उसके मिलने के भी आज काफ़ी अच्छे योग बन रहे हैं, आपको मिल सकती हैं कुछ पेरेंटल प्रॉपर्टी से जुड़ी हुई चीज़ें, चाहे वो इमूवेबल प्रॉपर्टी हो चाहे मूवेबल हो, जो भी हो, उसके संकेत हैं मिलने के। <clears throat> प्रिय साथियों, जहाँ तक आपका भाग्य है, भाग्य आपका पूरा सपोर्ट कर रहा है और पूरा सपोर्ट करेगा भी, तो उसको लेकर के किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। हाँ, थोड़ा सा इतना अवश्य है कि आपके जो एक तरीके से पराक्रम है उसमें थोड़ी सी कमी लग रही है, तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। एक छोटा सा उपाय आपको दे रहे हैं, वो आप उपाय करें। आज आप आज के दिन गाय को गुड़ और अनाज, गेहूं ये खिला सकते हैं, या ये किसी गरीब व्यक्ति को दान भी दे सकते हैं, ये आप कीजिएगा। आगे बात करेंगे कुंभ राशि के जो हमारे मित्र हैं उनके लिए, यानी कि जिनका एक्वेरियस साइन बनता है। तो साथियों, बताना चाहेंगे कि देखिए, आपके परिजनों के साथ संबंधों में थोड़ा खटास आ सकती है और कुछ थोड़ा सा डिफरेंसेस भी बढ़ सकते हैं परिजनों को लेकर के, लेकिन आपकी कोशिश यही रहनी चाहिए कि एक तो अपनी वाणी पर थोड़ा नियंत्रण रखिएगा और बोलने से पहले ज़रूर थोड़ा बहुत सोचिएगा ज़रूर कि भाई आप क्या बोल रहे हैं। हालांकि घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं वे तो आपको पसंद करेंगे, उनका आशीर्वाद भी आपके साथ बना रहेगा, लेकिन जो बाकी दूसरे परिवार के मेंबर हैं, सदस्य हैं, उनके साथ हम बात कर रहे हैं कि आपका तालमेल अच्छा बना रहे, उसके लिए आप अपनी वाणी पर भी नियंत्रण रखिएगा और जो भी आप बात करते हैं वो बोलने से पहले थोड़ा सोच लीजिएगा कि क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है। कई बार आपकी जो टंग है वो इस थोड़ा स्लिप भी हो सकती है, कहने का मतलब बोलना कुछ और चाहते हैं और मुंह से कुछ और निकल जाए, ये भी संभव है। साथियों, मैं आपसे ये भी बताना चाहूँगा कि देखिए, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं कुंभ राशि के, उनके लिए भी थोड़ा सा एजुकेशन से रिलेटेड समस्याएँ दिख रही हैं। रिजल्ट्स मिलने से संबंधित रिजल्ट्स जो भी आपके आते हैं उसमें या तो कुछ कमी या थोड़ा सा आप उनको देख करके निराशा भी आपको हो सकती है अपने परिणामों को, एजुकेशन को लेके, स्टूडेंट्स के लिए है ये बात। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको बताना बताना चाहेंगे प्रिय साथियों कि देखिए, आज के दिन आप गाय माता की सेवा करें, गौ माता की। उनको चाहे हरा चारा खिलाएं या हरी घास खिला सकते हैं, पालक खिला सकते हैं, जो भी आप कर सकते हैं जरूर कीजिएगा। ये कार्य आप अवश्य कर लें। अगर ऐसा कार्य करेंगे तो आपके लिए मैं कहता हूँ जो परिणामों को लेकर के आपको निराशा बनी हुई है, ये कहीं आपकी निराशा दूर हो सकती है। और सूर्यदेव को भी अवश्य जल दीजिएगा तांबे के पात्र से प्रातःकाल, ये आपके लिए अति आवश्यक है। अब आगे बात करते हैं मीन राशि के जो जातक हैं जिनका पाइसिस साइन बनता है। तो अगर आपका पाइसिस साइन बनता है प्रिय साथियों, तो मैं आप पाइसिस साइन के जो हमारे मीन राशि के जो जातक हैं आपके लिए मैं कहना चाहूँगा विशेष रूप से कि देखिए, आपके केस में थोड़ा सा जो आपकी बुद्धि है, कुछ चीज़ों में तो आप बहुत अच्छा सोचेंगे, लेकिन कुछ चीज़ों में आपकी सोच जो है थोड़ा नकारात्मक भी हो सकती है। लेकिन अगर आप नकारात्मक सोच को अपने ऊपर हावी होने देंगे तो फिर आपके लिए ज़रा थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, परेशानियां आ सकती हैं आपके लिए, परेशानियां बढ़ सकती हैं। और अगर आपकी कोशिश रहती है कि सोच जो है आपकी पॉजिटिव रहे, सकारात्मक रहे, तो फिर आप जो भी कार्य करेंगे बहुत सोच समझ करके करेंगे और अच्छे ढंग से करेंगे। प्रिय साथियों, मैं स्टूडेंट्स को भी बताना चाहूँगा मीन राशि के आज के दिन आपको अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस करना बहुत आवश्यक है। अगर आपने अपनी पढ़ाई को टेकन फॉर ग्रांटेड लिया तो वहाँ पर फिर आपको निराशा का सामना करना पड़ सकता है। तो यहाँ पर आपको मैं यही कहूँगा और बार-बार कहूँगा कि अपनी पढ़ाई को लेकर के बिल्कुल भी लापरवाही आप ना करें, अन्यथा परिणाम प्रभावित आपके हो सकते हैं। इसी के साथ-साथ ये भी मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अपने खर्चों पर भी नियंत्रण रखिएगा। अनावश्यक तौर पर अपने धन का खर्च आप ना करें। अगर आप अपने पैसे का खर्च करेंगे तो आने वाले दिनों में जब आपको पैसे की आवश्यकता होगी उस समय पर आपकी पैसे की जो कमी है उसका एहसास होगा और आपको इस बात के लिए पछतावा भी होगा कि आपने इतना धन क्यों खर्च कर दिया। तो इस बात पर भी आपको ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। प्रिय साथियों, मैं ये भी आपको बता दूं कि जो ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो हायर स्टडीज़ कर रहे हैं और कहीं दूर जाके पढ़ाई करना चाहते हैं तो थोड़ी परेशानियां तो ज़रूर रहेंगी, लेकिन उनका कार्य देर सवेर पूरा हो सकता है अगर आपके कंटिन्यू आपने अपनी कोशिशें जारी रखी तो। उपाय आपको क्या करना चाहिए? उपाय प्रिय साथियों, मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि देखिए, माँ दुर्गा सप्तशती का पाठ करना आपके लिए सर्वोत्तम उपाय है। दुर्गा सप्तशती माता का पाठ। साथ ही सूर्यदेव को जल भी जरूर दीजिएगा तांबे के पात्र से, उसमें एक चुटकी आप लाल चंदन या रोली मिला लीजिए और फिर आप जो है उसको अर्घ को दीजिएगा। थोड़े अक्षत भी मिला सकते हैं जल में। तो ये आप उपाय आप करें तो आपको इससे लाभ होगा। प्रिय साथियों, ये था आप सभी बारह राशियों के जातकों का आज का dainik rashifal, यानी कि 22 मार्च का, 22 अप्रैल का, क्षमा करें, 22 अप्रैल 2024 और दिन शुक्रवार, विक्रम संवत 2080 का। तो प्रिय साथियों, हमने ग्रह गोचर के आधार पर आपको ये बताने की कोशिश की है कि आप सभी बारह राशियों के जातकों का आज का दिन किस प्रकार से व्यतीत होने जा रहा है। लेकिन अब समय आ गया है कि जब हमको अपनी वाणी को यहाँ पर विराम देना होगा और अब इस कार्यक्रम का भी समापन करना होगा और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेनी होगी इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।